Hello my YouTube fam and welcome back to your own channel. My name is Akhil Maheshwari. लेकर के आया हूं Video नंबर 29। आज हम पढ़ेंगे henry fayol के एक और प्रिंसिपल के बारे में, the seventh principle, principle of remuneration of employees. यह है आपकी NCERT बुक का पेज नंबर 59। शुरू करने से पहले क्या होता है हमेशा हमारा slogan, study together grow together. देखो सबसे पहले इस प्रिंसिपल के मीनिंग समझो। मैंने क्या बोला, बीएसटी में अगर कुछ कॉन्सेप्ट्स क्लियर रखने हैं तो टैप ऑन द नेम, सारी चीजें अपने आप समझ में आ जाती हैं। रेम्यूनरेशन का मतलब क्या हुआ? रेम्यूनरेशन का मतलब होता है salary given to the employ, ठीक है, या wages given to the labour, ठीक है। एम्प्लॉय का मतलब आपको पता ही है, पर्सोनेल या फिर एम्प्लॉइज या फिर लेबर। यानी कि बेसिकली ये प्रिंसिपल किस बारे में बात करता है? ये प्रिंसिपल बात करता है एम्प्लॉय के सैलरी के बारे में। तो बेसिकली प्रिंसिपल क्या कहता है समझना, लर्निंग टिप है यहां पे आपके लिए, पे फेयरली टू एम्प्लॉइज। ये जो पूरा प्रिंसिपल है henry fayol का, ये एक छोटी सी सीधी सी बात करता है कि अपने एम्प्लॉइज को फेयरली पे करो, यानी जितना वो डिजर्व करते हैं, जितनी जिस टाइप की वो मेहनत करते हैं, जिस टाइप की उनकी जॉब प्रोफाइल है, उस अकॉर्डिंग उनको पे करो। उनको कभी भी अंडर पे मत रखो, क्योंकि अगर एक एम्प्लॉय अंडर पे होगा तो वो एम्प्लॉय कभी अपनी मैक्सिमम कैपेबिलिटीज के अकॉर्डिंग काम नहीं कर पाएगा। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। हैशटैग पर ध्यान दो। Remuneration system must be such. तो according to this principle what mister Henry Fayol said कि रेम्यूनरेशन सिस्टम यानी कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन में सैलरी पे करने का जो सिस्टम है वो ऐसा होना चाहिए कुछ। First, providing adequate remuneration to employees. देखो मैंने यहाँ पे रेम्यूनरेशन की मीनिंग लिख रखी है सैलरी। तो आपका जो सिस्टम है पैसा पे करने का वो ऐसा होना चाहिए कि हर एक एम्प्लॉय को अच्छी सैलरी मिले। एडिक्वेट लिखा है यानी कि सफिशिएंट होता है एडिक्वेट का मतलब, यानी जितनी वो डिजर्व करता है उतनी सैलरी मिले। ठीक है, देन ऑफ कोर्स आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि अब ये कैसे, आ, क्या पैरामीटर होंगे, हम कैसे चेक करेंगे कि एक सैलरी एडिक्वेट है या नहीं, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। Next, second is motivates the employee. देखो ये बात तो है भाई, ये बात बहुत क्लियर है, आपने भी सुना होगा, money is the greatest motivation. दुनिया की सबसे बड़ी मोटिवेशन पैसा ही होता है। ठीक है, अगर एक एम्प्लॉय काम कर रहा है एक ऑर्गेनाइजेशन में तो इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि उसको शौक है काम करने का, वो इसलिए काम कर रहा है because he wants to earn money. Primary reason यही होता है। सो अगर आप उसको अच्छा पे कर रहे हो तो क्या होगा, एम्प्लॉय हमेशा मोटिवेटेड रहेगा, वो और ज्यादा काम करना चाहेगा। और देखो अगर आप उसको ज्यादा अच्छा पे कर रहे हो ना, मतलब अगर वो मनी के पर्सपेक्टिव से सेटिस्फाइड है ना, तो वो मोटिवेटेड भी रहेगा। और कभी कभार अगर आपने उसे डांट भी दिया ना तो वो ज्यादा रिएक्ट नहीं करेगा। टेकिंग इनटू अकाउंट वो सोचेगा कि कोई बात नहीं यार, पैसा भी तो इतना अच्छा मिलता है।
Then third, provide safety and security, यानी कि आपको उसको इस टाइप का पैसा देना है कि जो ना सिर्फ उसकी बेसिक लाइवलीहुड को कवर अप करे बल्कि उसकी फैमिली को एक सेफ्टी एंड सिक्योरिटी का स्टेटस भी प्रोवाइड करे, यानी अच्छी हेल्थ कंडीशंस भी हो। जैसे आप बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस देखते होंगे जहां पे जो एम्प्लॉइज काम करते हैं उनको, आ, मेडिकल इंश्योरेंस मिल जाता है, या फिर उनका जो, आ, बिल होता है मेडिकल का, जो दवाइयों का, जो हेल्थ केयर जो उन्होंने ली उसका जो बिल होता है वो पास आउट हो जाता है। लार्जली सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज के साथ तो ये होता ही है और बहुत सारे प्राइवेट फर्म्स भी करती हैं। तो वो ऐसा क्यों करती है? बिकॉज ये सारी चीजें करके आप एक एम्प्लॉय की टोटल 100% लॉयलिटी अपने तरफ अट्रैक्ट कर रहे हो। Then raises standard of living, कि आपका रेम्यूनरेशन सिस्टम ऐसा होना चाहिए जो एक एम्प्लॉय का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग यानी कि रहने का, सहने का तरीका, लाइफस्टाइल जो है उसकी वो इंप्रूव कर सके। दोबारा ध्यान दे लो मेरे साथ, रेम्यूनरेशन सिस्टम कैसा होना चाहिए? फर्स्ट ऑफ ऑल कि वो एडिक्वेट सैलरी प्रोवाइड करे एम्प्लॉइज को, एडिक्वेट यानी कि सफिशिएंट सैलरी। सफिशिएंट किस पर्सपेक्टिव में? कि इस तरीके से कि वो मोटिवेटेड हो, साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन हो उसके पास, प्रोवाइड सेफ्टी एंड सिक्योरिटी यानी कि फिजिकल सेटिस्फेक्शन हो उसके पास, उसकी फैमिली की हेल्थ नीड्स को सेटिस्फाई कर पाए वो, then raises standard of living, और उसका जो सोशल, अ, जो एग्जिस्टेंस है वो भी फुलफिल हो, उसकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी बढ़ती जाए। ऐसा आपको एक टाइप का रेम्यूनरेशन एक हर हमेशा हर एक एम्प्लॉय को प्रोवाइड करना है। अगर आप इस टाइप के रेम्यूनरेशन सिस्टम को फॉलो करते हो तो हमेशा आपकी एम्प्लॉय की लॉयलिटी आपके लिए बनी रहेगी। देन समझना व्हाट henry fayol सेड, इन्होंने एक बहुत अच्छी चीज उन्होंने कही और काफी लॉजिकल भी थी कि अगर आपका एम्प्लॉय अंडरपेड है, हैशटैग पर ध्यान दो, underpaid employee is equal to dissatisfied employee. अगर एम्प्लॉय अंडरपेड है, अगर आप उसे उतना पैसा नहीं दे रहे जितना वो डिजर्व करता है या उसे लगता है कि एडिक्वेट इनफ होगा, तो क्या होगा, एम्प्लॉय हमेशा डिससेटिस्फाइड रहेगा, वो कभी भी अपने बेस्ट कैपेबिलिटीज के अकॉर्डिंग काम नहीं कर पाएगा। एंड देन टर्नओवर होता रहेगा। टर्नओवर मतलब कि एम्प्लॉय नए से नए जॉब को अच्छे से अच्छा जॉब ढूंढता ही रहेगा। यार एक बहुत छोटी सी और एक आसान सी चीज है ना कि अगर आप कहीं काम कर रहे हो मान लो, ठीक है, और आपको वहां पे पैसा अच्छा नहीं मिल रहा, तो आप क्या करोगे? आप जिंदगी भर वही जॉब करते रहोगे क्या? नहीं ना, आप ऑब्वियसली उससे अच्छी जॉब करना चाहोगे। आप चाहोगे ऐसी जगह जहां मेरे को दो तीन हजार ज्यादा पैसा मिले, आप वो जॉब ढूंढोगे। टू द कॉन्ट्रेरी, आप एक ऐसी जगह काम कर रहे हो जहां आपको बहुत अच्छा खासा पैसा मिल रहा है, आप मोटिवेटेड रहते हो, आपकी फैमिली की जो हेल्थ स्टेटस है, आप अपनी फैमिली को अच्छी हेल्दी कंडीशंस दे पा रहे हो, और सोसाइटी में भी आपके उस जॉब की वजह से आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, आपका लाइफस्टाइल बढ़ रहा है। कभी आप उस जॉब को छोड़ना चाहोगे? तो यही henry fayol ने कहा कि अगर एक एम्प्लॉय अंडरपेड रहेगा तो वो हमेशा डिससेटिस्फाइड होगा और टर्नओवर बढ़ता जाएगा एम्प्लॉय का। टर्नओवर मतलब employee shifting its job. Then अगर आप उसे सही तरीके से पे करते हो, adequate paid employee on the other hand क्या होगा, हमेशा स्टेबल रहेगा। स्टेबल मतलब वो कभी भी दूसरी जॉब की तरफ देखेगा ही नहीं, वो अपनी जो जॉब कर रहा है उससे सेटिस्फाइड रहेगा क्योंकि उसको अच्छा खासा पैसा मिल रहा है। देन वो अपने मैक्सिमम एफर्ट्स की तरह कंट्रीब्यूट कर पाएगा। यानी कि वो अगर एक एम्प्लॉय को आप अच्छा पैसा दोगे ना तो वो अपनी बेस्ट कैपेबिलिटीज के अकॉर्डिंग परफॉर्म कर पाएगा। ध्यान रखना, मनी जो होता है, रेम्यूनरेशन जो होता है, यानी कि सैलरी जो चीज है, वही सबसे बड़ा कॉन्स्टेंट है, सबसे बड़ी रुकावट है परफॉर्मेंस में, और वही सबसे बड़ा ग्रोथ का रीजन होता है किसी भी एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस में। ठीक है, अब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, आप लोग पूछोगे कि सर आपने ये तो कह दिया कि उसे एडिक्वेट दो, पर अब हम ये कैसे पता लगाएं एज एन एम्प्लॉयर या एज एन ऑर्गेनाइजेशन कि भैया ये सैलरी तो इस पर्टिकुलर एम्प्लॉय के लिए एडिक्वेट होगी। क्योंकि बात क्या है, बात यह है कि एम्प्लॉय को तो आप जितना ही दे दो उसको तो कम ही लगेगा, है ना। हर इंसान ज्यादा ही पैसा कमाना चाहेगा, कोई एम्प्लॉय ऐसा तो होगा नहीं कि जो बोलेगा अरे नहीं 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 सर आप तो इतना ज्यादा दे रहे हो, मत दो मत दो मत दो, तो वो तो होगा नहीं, है ना। और हर एक बंदा कभी ना कभी आपको ऐसा कंप्लेनिंग वे में लगेगा कि उसको ऐसा लगेगा कि उसकी सैलरी हमेशा ही कम रहती है, है ना। तो फिर क्या किया जाए, कैसे फेयर वेजेस, सही फेयर एडिक्वेट वेजेस, जो मैं ये बार बार टर्म यूज कर रहा था, इसको डिटरमाइन किया जाए, इसके क्या फैक्टर्स हैं, ये समझते हैं। अब देखो, इसका भी सॉल्यूशन मिस्टर henry fayol ने दिया। उन्होंने कहा कि फेयर वेजेस कैसे डिटरमाइन करोगे, तीन चीजों को ध्यान में रखते हुए। सबसे पहले financial capacity of the organisation, कि आपकी खुद की पे करने की कैपेसिटी कितनी है। अगर आप एक लार्ज ऑर्गेनाइजेशन हो और बहुत बड़े स्केल पर आपके प्रोडक्शंस होते हैं, बहुत बड़े फिगर्स में आपका प्रॉफिट जाता है, तो आप ऑब्वियसली उसको अच्छी सैलरी, बहुत अच्छी सैलरी प्रोवाइड कर सकते हो। टू द कॉन्ट्रेरी, आप अगर एक सोल प्रोपराइटर हो या एक स्मॉल स्केल ऑर्गेनाइजेशन हो, ज्यादा बड़े नंबर्स में आपका प्रॉफिट नहीं होता, तो आप उस अकॉर्डिंग ही उसको पे करोगे। तो ये तो फर्स्ट है ही सबसे बड़ा बेसिक फैक्टर कि जैसा पैसा आपके पास है उस अकॉर्डिंग आप अपने एम्प्लॉइज को पे करोगे। देन सेकेंड चीज क्या है, considering the minimum wages, very important. Government ने हर कंट्री में डिसाइड कर रखी है what will be the minimum wages. जैसे मैं इंडिया की बात करूं तो मिनिमम वेजेस सिक्स थाउजेंड रुपीज है, यानी कि कोई भी एम्प्लॉय जो आपके यहाँ काम कर रहा है आपको उसे मिनिमम सिक्स थाउजेंड रुपीज का वेज प्रोवाइड करना होता है। तो फेयर वेजेस कैसे डिटरमाइन होगी, नंबर वन आपकी खुद की पेइंग कैपेसिटी पे, देन सेकंड जो मिनिमम वेजेस है उसको ध्यान में रखते हुए, ठीक है कि आपको वो मिनिमम वेजेस उस एम्प्लॉय को देनी ही पड़ेगी। Then third very important, another important factor, competitors pay, कि आपका कॉम्पिटिटर क्या दे रहा है आप उस अकॉर्डिंग पे करोगे। अगर आपका कॉम्पिटिटर ज्यादा सैलरी दे रहा है तो अल्टीमेटली आपको अगर अपने एम्प्लॉय को टर्नओवर से जॉब शिफ्ट करने से बचाना है तो उसे कॉम्पिटिटर्स के अकॉर्डिंग पे करना पड़ेगा। तो तीन चीजें यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना। देन अगर आपने इस चीज को अप्लाई किया, यानी कि फेयर वेजेस आपने फेयर सैलरी, फेयर रेम्यूनरेशन अगर एम्प्लॉय को दी, तो इसके पॉजिटिव इफेक्ट्स क्या होंगे? सबसे पहले एम्प्लॉयज गेट मोटिवेटेड। एम्प्लॉय क्या होगा, वो बहुत मोटिवेटेड हो जाएगा काम करने के लिए। क्या बताया मैंने, money is the major motivation, तो वो बहुत खुश रहेगा। Then devotion and commitment of employees, देखो यहाँ पे अपवर्ड एरो है, इसका मतलब क्या कि अगर उसको अच्छा पैसा मिलेगा और वो मोटिवेटेड रहेगा तो वो और ज्यादा डिवोट होकर के और ज्यादा कमिटमेंट के तरफ काम करेगा, उसकी डिवोशन एंड कमिटमेंट हमेशा अपलिफ्ट रहेगी, इसलिए यहाँ पे एक अपवर्ड एरो बनाया। अगर आपने रेम्यूनरेशन ऑफ एम्प्लॉय को फॉलो नहीं किया तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ वायोलेशन क्या होंगे? ठीक इसके उल्टे, एम्प्लॉय कभी भी स्टेबल नहीं रहेगा, वो हमेशा टर्नओवर करता रहेगा, एक जॉब, जॉब से दूसरी जॉब, दूसरी जॉब से तीसरी जॉब शिफ्ट होता रहेगा। देन अगर उसको अच्छा पैसा नहीं मिलेगा तो वो डिससेटिस्फाइड रहेगा, कभी भी खुश नहीं रहेगा अपने काम से, and as a result demotivate होकर के काम करेगा, अपनी बेस्ट कैपेबिलिटीज के अकॉर्डिंग परफॉर्म नहीं कर पाएगा। आया आपको समझ में? कुछ नहीं समझ में आया है तो कमेंट सेक्शन में जाकर के मुझे कमेंट करो, मैं वहां पे आपकी क्वेरी को सॉल्व करूंगा। ठीक है, वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चे-, चेक कर लेना, वहां पर जाकर के नोट्स डाउनलोड कर लेना। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करना मत भूलना। Tata, take care, bye bye.